विधान मंडल में मानने राज्यपाल के इवाशन से ही सुरू होता है बजट सत्र है तो वर्स 2024-2025 का बजट भी इस दोरान उत्तरप्रदेश विधान मंडल में प्रस्तुत होगा और वर्स भर की आईबे को लेकर के सदन में चर्चा होगी सत्र प्रारंब होने के पहले दल्य नेताओं से समंधित बैठक और उससे पूर वो बिजनेस एडवाईजरी कमिटी की बैठक भी संपन्द होकर के जो कारियोजनाय तैव हुई है उसके उनसार सरकार ने अपनी पुरी तैयारी भी की है उत्तरप्रदेश बिधान मंडल पचीस करोड जनता जनारदन की आसा आकानसाओं और अपिकसाओं का इक केंद्र है जनता से जुड़ीवे हर सुक दुख से जुड़ीवी घटनाओं को उल्लास और विलास विसाद से जुड़ीवी घटनाओं का इस साकसी है मुझे प्रसंता है कि उत्तरप्रदेश बिधान मंडल पिछले पांच-छे वर्सों के अंदर लोकतंत्र के एक महत्वपून स्थंब के रूप में अपनी सकारात्मक चर्चा के लिए जाना जा रहा है सकारात्मक मुद्दों पर विकास से जुड़ेवे मुद्दों पर हर मान्य सदस्य अपनी बात को सदन में रखने के लिए उत्सुक दिखाई देता है और मैं इस उसर पर अपने पिपक्सी मित्रों से भी इस बारे में अपील करूँगा कि जो मानने सदस्यों की भावनाएं हैं उसे दल्लिय सीमाओं से अलग हट करके प्रतेश के विकास के लिए विधान सभा या विधान परिशत को हमें एक सकारात्मक चर्चा का केंद्र बनाने किया उसकता है और उस दिश से यह सत्र हमारे ले बहुत महत्वपूर्ण सत्र होगा राज्यपाल जी के विभासन पर चर्चा होगी उसका जवाब भी सरकार की तरब से जाएगा बजट पर चर्चा होगी मानने सदस्यों को अपनी राए इन दोनों महत्वपूर्ण मुत्तों पर और अंदान मांगों पर रखने का उसर प्राप्त होगा इसके लावा अपने अपनी विधान सभा छेत्र से जुड़े भी या प्रदेश के विकास से जुड़ी भी महत्वपूर्ण बातों को सदन के समथ से रखने का भी औसर मानने सदस्यों को प्राप्त होगा मुझे विश्वास है कि जो एक सकारात्मक माहूल पर देश के बारे में बना है देश में दुनिया में उस सकारात्मक माहूल का लाप विरोधी दल भी लेकर के एक सकारात्मक चर्चा का केंद्र विधान मंडल को बनाने में अपना योगदान देंगे हमने कल भी दलिय नेताओं की बैठक में इस बारे में बहुत पस्पस टूप से कहा है कि सरकार हर विधान मंडल की कारवाई का हिस्सा बनने वाले हर मुद्वे पर चर्चा के लिए भी तैयार है और उसका जो तथ्यपरक और सही जानकारी होगी उसको सदन के समक्स रखने और मानने सदस्यों को उगद कराने के लिए फूरी तरह तैयार है मैं एक बार फिर से उत्तरप्रदेश विधान मंडल की वर्स तौजार चौबीस के सत्रप सुभारंब के उसर पर सभी मानने सदस्यों को इर्दै से स्वागत करता हूँ उन्हें उत्तरप्रदेश विधान मंडल की कारवाई को सुचारू और नियम संगत तरीके से आगे बढ़ाने के लिए उन सब का अववान करता हूँ लोक्तंत्र के उन मुल्यों और आदर्सों के इंडूप सत्र की कारवाई को प्रभावी टंग से आगे बढ़ाने में उनके सकारत्मक योगदान की भी पिक्सा रखता हूँ और उत्तर प्रदेश ने आधनियक प्रधान मंत्री जी के मार्क दर्सन में 22 जनवरी 2024 को अयोत्या में प्रभु स्री रामलला के 500 वर्सों के उपरांद एक लंबे अंतराल के उपरांद भब्बे प्रांद परतिष्टा समारों के सकुसलु संपन्न होने और प्रतिजिन लाखों की संख्या में सरधालु जनों का अयोत्या धाम में आगमन और उनके सकुसल दर्सन करने के सकारत्पक माहूल का लाब भी हमारे सभी मानने सदस्यकन उठाएंगे इस पूरा विश्वास के साथ मैं विधान मंडल के नए सत्र सुभारंब के आउसर पर आप सभी का भी हर्दे से अईवादन करता हूं धन्यबाद जय हिंद्ध झार जय हुम ता हुम जय ता हुम का रु Voor सक्वेंаров झbreakता हुम दो प्रॉण जय है तो ह theory और भॉण है में अभूआएंगory तो फो सबीपार।